श्री क्रिश्न का नई आलाल कीजे श्री निजानन्द स्वामी कीजे श्री प्राणना थे प्यारे कीजे श्री करस नर्माई कहीं शुक बानी जोत खुश भोए ए अर सवस्तर भोशन के क्यो कहों सोभा सलो की सोए क्यो कहों सोभा सलो की सोए श्री क्रिश्न का नई आलाल की मीठी वानी चित चाहती है पुर्ण प्रम परमात्मा का श्वर उनकी वानी बड़ी ही मधूर है और ब्रमात्माओं के चित के अनुकुल है प्रमात्म जैसे चाहती है उस प्रकर्श है उससे भी अच्छी है इतनी मदूरबाणी है, मेठी है, खुसबोय नरमचित चाहे, जो खुसबोय सुगंदी है, में और कोमलता है, तो परमधाम की सब वस्तों में, तो वो भी उसी प्रकार से, जैसे चाहते हैं, उस प्रकार से, तो परमधाम के सारे द्रिश्य, सारे सामगरियां, जैसे पूर्ण ब्रह्म स्चाथे हैं कि ब्योंगमात्म हों कऊ एसा अनभव करवाएं उस प्रकAmerica तो वह प्रकष करते हैं तो ब्रह्मात्म जैसा चाहते हिए से उनके सामने प्रस्तवन दोанием शोभा शल्व की चित चाही शोभा सुन्दरता तो वो भी उनके अनुरूपी है ए अरश सुख कहे न जाए परमधाम कैसे सुख है इनका वरणन नहीं हो सकता अरश बका की हाकिकत माय लिखी वेद कतेव परमधाम की बातें वेद कतेवों में लिखी है परमधाम के संदरब में खोले जमाने का खावंद किन्तों उनके स्पष्टता करना है तो वो तो उस समय के स्वामी है तो ये इस समय के जिसको कते परमपरा में आखरी समय कहा जाता है तो उस समय के स्वामी है पुर्ण ब्रह्म परमात्मा वो प्रकट हुए हैं उन्होंने स्पष्ट करके बताया है और खोल न सके कोई भेड तो उस रहश्य को दूसरे लोग तो स्पष्ट करी नहीं पाए तो उन्होंने आकर के ज्ञान दिया और उस ज्ञान के माध्यम से फिर वो ब्रह्मात्मा उन्हें स्पष्ट करके कर दिया लिख्या वेद कतेव में सोई खोले जिन सिर खिताब वेद कतेव में भी वेदी करंथों में कतेव करंथों में इस प्रकर से समझाया है कि जिनको ये दाई तो दिया है, जिनके सिर पर ये खिताब कहने का ताथ प्रियुपाधी, तो ऐसे समय पर ये शक्ति प्रकट होगी और वो काम करेगी, तो वो ही काम करती है. देशी मुक्त सबन को करके अदल है इसाब, तो सब का अदल करना मतलब न्याय करना, और शाब का न्याय करके सबने जैसे-जैसे कारिय किये हैं, उनका इसाब लेखा जोका सब ब्यवस्तित्पन से करके सभी को मुक्ति का मार्ग दिखाएंगे, सातों स्वरूप अखंड मैं वर्णन किये, सेर ले, मैंने अखंड श्वरूप का वर्णन किया है, अपने सेर पर ले करके, दाइतो ले करके, स्विकार करके, तो उसमें ये सात श्वरूप कौन-कौन से हैं तो, दो रास, पाँच अर्ष अजीम, दो रास के श्वरूप हैं, इस नश्वर जगत में की हुई अखंड लेला, उनके दो श्वरूप वर्णन किया हैं, और पाँच अर्ष अजीम, पाँच श्वरूप हैं, वो परमधाम के बताएं, तो परमधाम के पाँच श्वरूप में कैसे हैं, स्री राजी का स्वरूप तीन वार वरणन किया है और स्री श्यामाजी का स्वरूप है दो बार वरणन किया है इस प्रकार्शे वो पांच बार इसागर गरंथ में वरणन किया है तो ये पांच स्वरूप हो गए पांच बार और रास में स्रीराजी का और श्यामाजी का ऐसे एक-एक स्वरूप वरण किया है तो ऐसे करके ये साथ स्वरूप होता है तो अब वो ग्रंतों के अवतरण के संदर्वम भी तक में कहते हैं जेती परिक्रमा निजधाम की सातों स्वरूप स्रीराज सो सारे परनामिने वास्ते मोमिनों के काज तो ऐसा कहा है तो उसका ये तात्परिय है तो जेती परिक्रमा निजधाम की कहने का तात्परिय है जितना परिक्रमा ग्रंत और सातों स्वरूप स्री राज स्वाथ स्वरूप सागर ग्रंथ हो गया सातों अब इस सागर ग्रंथ इसमें सागर और सिंगार दोनों ग्रंथों को मान लेते हैं तो इस तरह से तो सातों स्वरूप स्री राज सो सारे परना में इस सारे ग्रंथ पन्ना में अवतरित हुए है वास्ते मुमिनों के काज ब्रह्मा आत्मों के लिए अब उसको कई लोगों ने दूसरे प्रकारशे अर्थगटन कर दिया कि वहां से जो उपाई उस प्रशंग में से निकाल करके अलग तरीके से कहने लग गए कि जो परमधाम की परिक्रमा है यहां की परिक्रमा करेंगे तो सब हो जाएगा तो परमधाम की परिक्रमा वो अर्थग अलग है धाम का महत्वा है आप धाम में परिक्रमा करते हैं तो वो परमधाम की परिक्रमा होती है तो वो परमधाम समझ करके करते हैं तो होती है रोजिप की परिक्रमा ही परमधाम की परिक्रमा होगी, पुर्ण प्रह्म परमात्मा का जैसा अक्षराति धामदनी को याद करके करते हैं, चलते फिरते हैं, तो चलना फिर नहीं परिक्रमा हो जाएगा, किन्तो मुल अर्थ वो है, बाकि तो सब धामों का अपना-पना साथ स्वरूप का बरणन किया है यह समझना पड़ेगा और आगे भी बरणन तो आए गाए यहां पर सिंगार में और अभी तक क्या यहां पर यह पताया है साथ स्वरूप यह बताया है और वहां साथों स्वरूप कहने का ताथ पर सागर और सिंगार गरन था है और यहां बत रहें अभी तक बर्णन की हैं वो बद पताया है बोज दियान सिर स्वरूपों के तो किसी भी स्वरूप के सिर पर ये भार नहीं दिया है हमने उठा लिया है तो हमें एदाईत मिला है तो हमने उठा लिया जो लो इल्मा को हुकमे कया नहीं समझाए जब अक्षराति धामदनी के आदेश से ये ब्रह्म ज्यान को समझाए नहीं जाए तो लो उस्वरूपों आपको क्यों कर सके जगाए तब तक वो आत्मा स्वहिम को कैसे जागरत कर पाएगी तो पूर्ण प्रम परमात्मा के आदेश से तार्तम ज्यान से इसको समझाना जरूरी है तब आत्म जागरत होगी जब रुवा को जगाए हुकुमा तब रुवा आप ही छिप जाए जब अक्षराति धामदनी के आधेश से आतमा जागरुत हो जाती है उस समय उसमें आमभा बिलकुल भी नहीं रहेगा देहाद्यास बिलकुल नहीं रहेगा अत्मिक भाव रहेगा तो वहां आंकार होता ही नहीं है तो फिर उसको हम कर रहे हैं ऐसा होगा ही नहीं सब राज्य करवा रहे हैं ऐसा होगा यह कहना चाह रहे है अपने आप आत्मा छिप जाती है कहने कातात परिया तो वहाँ सब अक्षराते दाम देनी करवा रहे हैं ऐसा ख्याल आएगा तब रहे सिरह हुकुम के यह हुकुमे इल्म समझाए तब सब कुछ अक्षराते दाम देनी के आदेश के सिर पर चला जाता है इस प्रकार तारतम ज्यान हमें समझाता है ये श्री राज्य के आदेश ने तार्तम ज्ञान को इस तरह से समझा दिया जायरकियाह का इलमे रुवशेर आया हुकुमा तो अब इस ब्रह्म ज्ञान से ये पता चल गया कि आत्मा को कुछ दाईत हो दिया है ये ये कारिये इसको करना है ये आत्मा ये काम करेगी, ये आत्मा ये काम करेगी, वक्षराते ताम दनिने सब को दायतो दिया है, ये पता चला सोई करेह का वर्नना, तो इसलिए वही पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के स्वरुप का वर्नन करेगी, लेह कई हुकुमा इलमा पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश और ज्ञान, उनके दिया हुए ज्ञान, उनके दिया हुए ज्ञान उसके द्वारा ये वर्नन होगा कहने क अब मुझे ये दाई तो दिया है तो मुझे ये कारिय करना है हुकम है बेसका इलमा और हुकम है जो सही सक ये ज्ञान है ये भी पुर्ण प्रम परमात्मा के आदेश सही है और जोस और इसक प्रेम है वो भी उनके आदेश सही है महर निश्वत मिलाए के वर्णन करे आरशह का और उनकी क्रेपा और निश्वत उन सब को मिला करके अब पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के श्वरूप का वर्णन करते हैं यह आशिक करे वर्णन यह आशिक आत्मा वही वर्णन कर सकती है और आशिक सुने एत तो सुनने वाले भी ब्रह्मात्माई होगी कहने वाले भी ब्रह्मात्माई हैं यह कहने वाले भी मुमिन या रसुलती नसुरत तो यह कहने और ग्रहाण करने वाले हैं सुनने वाले और सुनने वाले दोनों ब्रह्मात्माई हैं उनकी अतिरिक तो कोई समझ नहीं सकते, या तो रसुल मुहमद ने जो तीन स्वरूप की बात कही है, उनको पूर्ण ब्रह्मा के विशाय में थोड़ा ख्याल है, बाकि किसे वो ख्याल ही नहीं है, तो थोड़ा कहने का ताथ पर यह, अब पूरा-पूरा ख्याल तो किसे को ह होता ही नहीं है, वो तो पूर्ण ब्रह्मा कोई होता है, तो उनमें भी यह था, कि जो पहले तीन स्वरूप की बात कहीं, पहले वाले स्वरूप को थोड़ा सा ख्याल हुआ, दूसरे स्वरूप के द्वारा उस सारे रहस्यों को स्पष्ट करने की चावी दिलाई, ज्यान और तीसरे स्वरूप के द्वारा स्पष्ट करवा है, जिनको जो दाईतों दिया है, सबने उस प्रकार शिकारिय किया है, यह कोई छोटे बड़े या उस तरह की बात में न जा करके, तो यह बात ऐसे समझाई है, कि जिनको जो दाईतों दिया है, उन्होंने अपना अपना अदाई तो निभाया है। अदाई तो निभाया है। अदाई शब्दों के शीमा में बादने का प्रयत्न में भी करती। यह कोई अलग अलग नहीं है। यह सब पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंतरगती है। तो फिर मुझे कोई अलग ऐसा लगाई नहीं है। इसलिए शब्दों में बादने का मैं कभी प्रहत्न ही नहीं करती हूं। जो कुछ कह रहे हैं। यह तो बहुत थोड़ा है। इसका कोई इसका बहुत बड़ा महत्व नहीं है। जैसे समझेंगे तो सबसे ज़्यादा महत्व उसका है। वो बताना चाह रहे है। अब ऐसा क्यों हका आये दिल बीच चेतना। तो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा रिदाय में बैठ गए और उन्हों नहीं यह सब कहलाया है। इसलिए तो यह ज़्ण के द्वारा यह बताया नहीं गया है। यह सब चेतन के द्वारा समझाया गया है। तो इनका वेवरा सिरह हुकमलेशी मौमिन अब इनका वेवरण भी करते हैं। कि ब्रह्मात्मा अपने शिरपर इस बात को धारन करेंगी। और अश्रम जेंगी परमधाम की बात, पुर्ण प्रह्मा की बात। तो हुकमे समझ जागसी मिले हुकमे हक वतना वो अक्षराति धामदने के आदेश से ही समझ प्राप्त करके जागरत हो जाएंगे। और वो परमधाम में फिर पुर्ण प्रह्म परमात्मा का अनभव करने लगेंगी। मैं तो उनके चरणों में हूँ ऐसा। दुनिया में प्रह्म परमधाम में चाकरित होगी। तो तो अनभव होनाई है। हुकमे चले हुकुमा हुकमे जाहर निश्वत तो यह पुर्ण प्रह्म परमात्मा का आदेश सलता है दुनिया में। वो भी चाते हैं तभी चलता है। और समंद पुर्ण प्रह्म परमात्मा के साथ में साथ का समंद ब्रह्मात्मा का समंद यह सब प्रकट होता है। वो भी वो चाते हैं तभी। हुकमे खिलवत जाहिर परमधाम के रहश्य को स्पष्ट करते हैं तो वो भी उनके आदेश से ही हुकमे जाहिर वाहिदत अद्वेत भूमिका का जो कुछ भी दुनिया में प्रकट हो रहा है वो पूर्ण प्रमात्मा चाहते हैं तब ही हो रहा है उनके आदेश से ही हो रहा है हुकुमे दिल में रोशनी दिल में दिल को रोशित कर प्रकासित कर देते हैं वो भी पुर्ण ब्रह्म परमात्मा चाहते हैं तब ही प्रकासित होता है दिल सुद्ध हुकुमे अरशनूरा तो उनकी आग्यां से ये सुद्ध होती है किसकी सुद्ध होती है अरश परमधाम की और आक्षरदाम की पुर्ण प्रमाप्रमात्मा आक्षर परमे सारी समझ उनके सबसे होता है मुकैयद मुतलक हुकुमे मुकैयद काता त्वरे कैद करना मुकैयद कैद किया हुआ उसको मुकैयद कहते है कि वो कहते है न या बैटनो या पाक और वहादि पना या बैठ हाओ माएं तक्सीर तो मुकयत करना, माया के बंधन में पढ़ना, बंद जाना, माया से कईद हो जाना, माया से प्रभावित हो जाना या उससे मुक्त हो करके परमात्मा के प्रतिनिश्चित हो जाना ये दोनों ही पुर्ण ब्रह्मा चाहते हैं तब ही होता है हुकम अरश शहूर परमधाम की समझ भी उनके आदेश से ही प्राप्त होता है कोई दम न उठे हुकम बिना उनके आदेश के बिना तो कोई दम का तात्परिय कोई श्वास भी नहीं आता है कोई हले न हुकुम बेन पात पत्ता भी उनके आदेश के बेना चलने वाला नहीं है तहां मुतलक हुकुम क्यों नहीं जहां वर्ण न होए हक जाता तो जब स्वास निकल रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं वो भी पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश से है सारा पत्ता हिलना भी उनके आदेश से है तो परमधाम का वरण पुर्ण ब्रह्म परमात्म का वरण ने उनके आदेश से कैसे नहीं होगा उनके आदेश से ही होगा हक बाते हैं हक हुकुमे सुने हुकुमे होए दिधार तो ये परमधाम की बातें, पुर्ण प्रह्म की बाते हैं, वो भी हकवाते रुआ हुकुमे सुने, तो वो पुर्ण प्रह्म के आग्यां से ही ब्रह्मा आत्म सुन सकती है, समझ सकती है, हुकुमे होए देदार दर्शन भी उनके आदेश से ही होँगे, हुकुमे इल्म आखर आखरे इल्मतार्तम ज्ञान भी उनके आदेश से प्राप्त होता है खोले हुकमे पार द्वार पार के द्वार भी उनके आदेश से खोले गए है ये वर्नन होता सब हुकमे ये सब पुरुने प्रम परमात्मा के आदेश से ही वर्नन हो रहा है आया हुकुमे वेशक के इलमत आर्तम ज्यान अवतरित हुआ वो भी उनकी चाहने से हुआ है हुकुमे जोस इसक इसक अधिन है जित हुकुम ते तका समा तो जहां पुर्ण ब्रह्म परमात्मा है वहीं उनका हुकुम है उनके आदेश से ही पुर्ण ब्रह्म परमात्मा का अनवब होता है और हमारे दिल में भी वो इस परकार से बैठे जब ये द्वार हुकमें खोलिया जब ये सारे पार के द्वार पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश से खुले हैं हुकमें देखिया कहा थ तब पता चला कि ये सब पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के हाथ में हैं, ये भी उन्होंने चाहा तब देखाया, तब रही ना फरे भी खुदी, अब कोई फरे भी जूट, मूठ, अंकार, कुछ भी नहीं रहे, कोई मिथ्य अभिवान नहीं, वाइदत हो को महा का साथ, अब में हुकुम इल्म जायर पहले ये ज्ञान प्रकट किया, वो भी उनके चाहने से ही, हुआ हुकुम इह का वर्णन, अभी जो वर्णन हो रहा है, ये भी वर्णन चाहा तब ही, मैं हुकुम लिया शिर अपने, मैंने तो उनके आदेश को ये अपने शिर पर लिया है, अब र तो अब उसी में सब कुछ समा गया है, अब मैंपन कुछ रहा ही नहीं, हक बैठे दिल अरश में, तभी पुर्ण ब्रह्म परमात्मा रिधाय को धाम बना करके बैठे हैं, जब अहांकार वगेरे सब कुछ मिठ गया है, कया हके अरश दिल मोमिना उन्होंने ब्रह्मात्माओं के रिधाय को धी परमधाम कहा है, रुवें पहुंचाई हके अरश में, हक बैठे अरश दिल रुहना, तो पुर्ण ब्रह्म परमात्मा ब्रह्मात्माओं के रिधाय में बैठ करके ब्रह्मात्माओं को परमधाम पुर्ण प्रह्म परमात्मा परंधम में बैठे हुए हैं, तो ब्रह्मात्मा के साथ में एक शण की भी जुदागी नहीं है, वियोग नहीं है, अब पुर्ण प्रह्म परमात्मा के आदेश सही, आप देख भी सकेंगे और सुन भी सकेंगे, और अब देखो नहीं है, आँखों से भी देखो और वचन को भी सुनो, अब हक के हुकुम चलाईया, पुर्ण प्रह्म परमात्मा ने अपने आदेश को अब चला दिया है, खुदी फरे भी गई गल, अब आँखार सब मिट गया, यह सब जूट फरे बगर सब मिट गए हैं, रास खेल रश जागनी, अब जागनी रास का रस, ये जागनी रास को खेल करके इस रस का अस्वादन करते हुए, हुआ रुओं सुख अशल, अब रमात्मा को असल सुख प्राप्त होगा, कहे हुकुम महामत मोमिनों महामती, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश से ही कह रहे हैं, हके पहुँचाई इनमजल, इस स्थान तक, इस स्थिती त पहुचाया, यह पूर्ण ब्रह्म परमात्मा नहीं पहुचाया है, कहे शाष्ट्र नहीं त्रही लोका में, सोहक बैठे रूहों बीच दिल, तो शाष्ट्र कहते हैं कि तिनों लोक में पूर्ण ब्रह्म परमात्मा नहीं है, ऐसे पूर्ण ब्रह्म परमात्मा हमारे दिल म आकर के बैठे गये हैं तो यह सारा पुर्ण प्रह्मन ने चाहा तब जाकर के हुआ है, ऐसा करना चाहर है अभी यहीं पर अखते हैं स्रक्रिष्न का नाया लाल की सोह का बैठे रुहों बीच दिल सोह का बैठे रुहों बीच दिल कहे खुकम कहे हुकमे महामत मुमिनों हके पहुचाई इना मजला कहे सास्त्र नहीं दिलोक में सो आका बैठे रूहों वीच दिला सो आका बैठे रूहों वीच दिला प्रिश्न का नईया लाला की जै श्री श्री गुरु आज की जै श्री पांच नौतन पुरियाम की जै जगत गुरु आचार स्री एक्सो आठ कृष्नमन जी वादा जी की जै